वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स लोगों को निशाना बना रही हैं जो किसाना अंदोलन के समर्थन में हैं पॉप सिंगर रिहाना के ट्वीट के बाद से खवा नजर आ रही कंगना अब सभी पर अपना हमला तेज कर रही है लेकिन इस बार उन्होंने भारते किर्केटर टीम के सलामी बल्लेवाज रोहिश शर्मा को लेकर एक ट्वीट किया जिस पर ट्वीटर ने एक्शन ले लिया है दरसल रोहिश शर्मा ने किसाना अंदोलन पर छिड़े गमसान पर ट्वीट किया था रोहिश ने लिखा जब भी हमें साथ खड़े रहे हैं भारत हमेशा ताकत वर रहा है और एक उपाय निकालना इस समय बेहस जरूरी बन गया है हमारे देश की भलाई में हमारे किसान एक महत्पूर रोल निभाते हैं और मुझे उमीद है कि हम साथ मिलकर जल्द ही उपाय निकालेंगे रोहिश के इसी ट्वीट पर कंगना ने तलक टिपड़ी कर दी कंगना ने रोहिट के ट्वीट को रिट्वीट करते हुए लिखा किसान ऐसे कानून के खलाफ क्यों होंगे जो उनके लिए भले के लिए एक रांतिकारी कादम की तरह हैं यह अतंक वादी हैं जो बावाल मचा रहे हैं ऐसा कहोना इतना डर लगता है इसके अलावा कंगना ने आपती जनक शब्द भी लिखे इस पर एक्शन लेते हुए ट्वीटर ने तुरंत उनके ट्वीट को डिलीट कर दिया और कहा कंगना ने ट्वीट में जिस तरह की भाशा का इस्तमाल किया वो उनके प्लेटफॉर्म के लिहाज से ठीक नहीं जारी किये गए स्टेटमेंट में लिखा है हमने सिर्फ उन ट्वीट पर एक्शन लिया है जो हमारे नियमों के उनलंगन में थी इसके अलावा और भी कई ट्वीट ट्वीट ट्वीटर ने कंगना के डिलीट किये है अब ट्वीटर के सेक्षन पर कंगना क्या कहती है ये देखने वाली बात होगी बने रही है जनसको ले जे देखने कंगना को जायाएए़ घर भी बात हुँे जाए़ी में अगनाए़